नमस्कार, यूनिक आर्ट चैनल में मैं आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में ऊन से स्कूटर बनाने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो स्टार्टिंग में हमें 26 चेन बनानी है। यहाँ पे मैंने ब्लू कलर लिया है, आप अपनी पसंद से ले सकते हो। तो 26 चेन बनाने के बाद हमें सेकंड चेन से स्टार्ट करना है। जहाँ से हमारा हुक चल रहा है वहाँ से सेकंड चेन से हम एक एक सिंगल crochet लेंगे हर एक चेन में, यानी कि अगली 25 चेन में हम एक एक सिंगल crochet बनाएंगे। तो ये हमारा राउंड टू कंप्लीट हो जाएगा। अभी राउंड टू कंप्लीट होने के बाद हमें एक चेन लेके टर्न करना है और फिर से हर एक चेन में एक एक सिंगल crochet बनाना है। तो यहाँ पे हमें राउंड थ्री से लेके राउंड नाइन तक एक एक सिंगल crochet बनाते जाना है और हर राउंड ख़त्म होने के बाद एक चेन लेके टर्न करना है। ठीक है, ऐसे ही हमें राउंड थ्री से लेके नाइन तक ट्वेंटी फाइव चेन्स बनाते जाना है। एक एक सिंगल crochet हर एक चेन में। ठीक है, ऐसे ही हम बना लेंगे। अभी देखिए ये हमारा कंप्लीट हो गया है। हमने हर एक चेन में 25 सिंगल crochet ही बनाए। ठीक है, अब उसके आगे हमें क्या करना है, पहले जो 21 चेन्स है उसमें एक एक सिंगल crochet बनाना है। ठीक है, स्टार्टिंग की जो 21 चेन्स है उसमें एक एक सिंगल crochet हम बनाएंगे। ध्यान से देखना। ठीक है, 21 चेन में 21 सिंगल crochet हम बनाएंगे, यानी कि हर एक चेन में एक एक सिंगल crochet. और लास्ट में देखिए चार चेन बचेगी, तो चार चेन में हमें क्या करना है, दो चेन का मिला के एक सिंगल crochet बनाना है। देखिए आप ध्यान से, एक चेन के बाद दूसरी चेन में हम हमारी क्रोशा डालेंगे और धागा निकालेंगे, यानी कि चार चेन में हमने दो सिंगल crochet बनाए। फिर से एक चेन ली और टर्न किया। अभी राउंड इलेवन हमारा चल रहा है। यहाँ पे भी हमें क्या करना है, पहले ट्वेंटी चेन में ट्वेंटी सिंगल crochet, यानी कि पहले ट्वेंटी चेन में हमें एक एक सिंगल crochet बनाते जाना है, यानी कि ट्वेंटी सिंगल crochet.
ठीक है, ट्वेंटी सिंगल crochet हम बनाएंगे पहले ट्वेंटी चेन में, हर एक चेन में एक एक सिंगल crochet. और उसके बाद में क्या करेंगे, दो चेन्स एक ही साथ एक सिंगल crochet बनाएंगे, दो चेन मिला के, ठीक है। और बाद में जो एक चेन बची है उसमें हम एक सिंगल crochet बनाएंगे। देखिए एक चेन बच गई है तो उसमें एक सिंगल crochet बनाएंगे, एक चेन बनाएंगे और टर्न करेंगे। अभी हमारा नेक्स्ट राउंड, अभी राउंड ट्वेल्व में फर्स्ट चेन स्किप कर देंगे यानी कि छोड़ देंगे और आगे दो चेन मिला के एक सिंगल crochet बनाएंगे। और उसके बाद में जो नाइनटीन चेन बची है उसमें नाइनटीन सिंगल crochet बनाएंगे। अभी नाइनटीन सिंगल crochet बनाने के बाद एक चेन लेके टर्न करेंगे आगे के राउंड के लिए, यानी कि राउंड थर्टीन। अभी राउंड थर्टीन में हम क्या करेंगे, पहली एटीन चेन में एक एक सिंगल crochet बनाएंगे। स्टार्टिंग में जो एटीन चेन है उसमें एक एक सिंगल crochet यानी कि एटीन सिंगल crochet बन जाएंगे। और लास्ट में जो दो चेन बची है उसमें एक ही सिंगल crochet बनाएंगे दोनों चेन्स को मिला के। देखिए हो गया। और फिर से एक चेन लेंगे और टर्न करेंगे। अभी नेक्स्ट राउंड, अभी नेक्स्ट राउंड में भी फर्स्ट चेन हम स्किप कर रहे हैं यानी कि छोड़ देंगे और उसके आगे की एटीन चेन में एटीन सिंगल crochet यानी कि एक एक सिंगल crochet हर एक चेन में, और फिर से एक चेन लेके टर्न करेंगे अगले राउंड के लिए यानी कि राउंड फिफ्टीन। अभी राउंड फिफ्टीन में हम क्या करेंगे, एक एक सिंगल crochet बनाएंगे जो मतलब स्टार्टिंग में है एटीन चेन्स सीधे ही हमें बनाते जाना है। अभी हम ये राउंड में कंप्लीट करेंगे। तो जैसे स्टार्ट किया एटीन चेन्स बनाएंगे एटीन सिंगल crochet के साथ। अभी एक साइड में हमें एक एक सिंगल crochet बनाते जाना है हर एक रो में, क्योंकि हम साइड से बना रहे हैं तो ये आपको एडजस्ट करके लेना पड़ेगा। तो हमने एक साइड पे फोर्टीन चेन्स में फोर्टीन सिंगल crochet बनाए, एक एक सिंगल crochet, तो ये दोनों भी साइड आएंगे।
ठीक है, अभी नीचे बॉटम में देखिए हमारे 25 चेन्स थी तो 25 सिंगल crochet बनेंगे, क्योंकि स्टार्टिंग में हमने 25 सिंगल crochet बनाए थे, इसलिए नीचे हमारे 25 सिंगल crochet बन जाएंगे। अभी दूसरी साइड, जैसे पहली वाली साइड 14 सिंगल crochet बनाए थे तो दूसरी साइड भी 14 सिंगल crochet बनेंगे। उसी हिसाब से आप हर एक रो में एक एक सिंगल crochet बनाते जाना, तो आपके 14 सिंगल crochet बनेंगे उस 14 चेन में। ठीक है, नीचे चेन्स रहेंगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी, साइड में चेन्स नहीं है, रो में बनाया हुआ है, इसीलिए थोड़ा सा मुश्किल जाएगा, लेकिन हो जाएगा। देखिए अब ये हमारा एक राउंड तो हो गया। अभी यहाँ से हमें दूसरे राउंड करने हैं, तो समझने के लिए मार्कर पिन लगा दो। अभी राउंड में कंप्लीट करना है, जहाँ से मार्कर पिन लगाई है वहाँ से फिर से मार्कर पिन तक आना है, यानी कि राउंड 16 से लेके राउंड 18 तक हमें एक एक सिंगल crochet बनाते जाना है। और हर राउंड ख़त्म होने के बाद मार्कर पिन निकाल के फिर से लगानी है, जिससे हमें राउंड की शुरुआत समझ में आएगी। देखिए यहाँ पे ये कंप्लीट हो गया, 3 राउंड्स मैंने कंप्लीट कर दिए। तो ये हमारे स्कूटर का साइड का बेस बन गया। ठीक है, नीचे का जो बेस है स्कूटर का पीछे वाला, तो ये बन के तैयार है। तो ऐसे हमें दो बनाने हैं, आप सेम पैटर्न के साथ दूसरा भी बना लीजिए, जैसे पहले बताया वैसे ही दूसरा भी बनाना है। अभी नेक्स्ट, अभी हम आगे के सपोर्ट के लिए, स्कूटर के सपोर्ट के लिए बनाएंगे, तो उसके लिए 31 चेन्स बनानी है स्टार्टिंग में। और सेम तरीके से हमें एक एक सिंगल crochet लेना है। यहाँ पे देखिए हमने सेकंड चेन से नहीं बनाया है, यहाँ हमने फर्स्ट चेन से ही स्टार्ट किया है। तो यहाँ पे 31 सिंगल crochet ही बनने चाहिए। और हर एक चेन में एक एक सिंगल crochet लेंगे, लेकिन लास्ट वाली जो चेन है उसमें हम एक सिंगल crochet के बजाय दो सिंगल crochet बनाएंगे और बाकी की हर एक चेन में एक एक सिंगल crochet. देखिए एक एक सिंगल crochet बनाया हमने हर एक चेन में, और जो लास्ट वाली जो चेन है उसमें हम दो सिंगल crochet बनाएंगे। एक तो बनाया, फिर से एक बनाएंगे, तो ये दो हो गया। अभी क्या करना है, जैसे ही हमने पहले बनाए थे एक साइड में, अभी एक एक सिंगल crochet बनाएंगे अपोजिट साइड में, मतलब आमने सामने दोनों तरफ हम एक एक सिंगल crochet बना रहे हैं।
यानी कि ये एक राउंड बन जाएगा। हमने पहले एक एक सिंगल crochet बनाया एक साइड, फिर दूसरी साइड भी सेम तरीके से सिंगल crochet बनाएंगे। ठीक है, अभी लास्ट वाले इसमें एक सिंगल crochet बना के ये राउंड अटैच हो जाएगा। मार्कर पिन लगा देंगे राउंड समझने के लिए। अभी क्या करेंगे, राउंड टू से लेके राउंड सिक्स तक एक एक सिंगल crochet ही बनाना है। ठीक है, मतलब जहाँ से मार्कर पिन हमने लगाई है वहाँ से फिर से मार्कर पिन तक आना है, जिससे ये एक राउंड हो जाएगा। वैसे ही हमें राउंड टू से लेके राउंड सिक्स तक ऐसे ही करते जाना है। एक एक सिंगल crochet हर एक चेन में बनाना है। जहाँ से, जहाँ पे राउंड ख़त्म हो रहा है वहाँ पे मार्कर पिन अटैच करनी है, जिससे कि राउंड समझ में आए हमें। ऐसे हमें पांच राउंड बनाने हैं, यानी राउंड टू से लेके राउंड सिक्स तक। देखिए ये कंप्लीट हो गया। अभी मार्कर पिन निकालेंगे। अभी क्या करेंगे, जहाँ से हमारी स्टार्टिंग है वहाँ पे मार्कर पिन लगा देंगे एक सिंगल crochet लेके, और उसके आगे हम थर्टी वन चेन्स बनाएंगे। उसके आगे जो थर्टी वन चेन्स है उसमें एक एक सिंगल crochet हम बनाएंगे। ठीक है, जहाँ से स्टार्ट हो रहा है वहाँ से हमें ये करना है, मतलब हाफ ही कंप्लीट करना है। एक ही साइड हम कंप्लीट करेंगे, दूसरी साइड नहीं। हाफ पोर्शन तक आना है हमें, एक एक सिंगल crochet हर एक चेन में बनाते हुए। ठीक है, देखिए ये कंप्लीट हो गया। और कंप्लीट होने के बाद धागा सीजर की सहायता से, अ, कट कर लेना है और स्लिप स्टिच के साथ ये जॉइन कर देना है। हो गया। तो देखिए जो स्कूटर में सामने की तरफ सपोर्ट होता है, तो ये भी हमें दो बनाने हैं पीसेस सेम पैटर्न के साथ।
ठीक है, अभी आगे, अभी हम आगे का फ्रंट फेंडर बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने थ्री चेन्स मैजिक रिंग में थ्री सिंगल crochet बनाए और राउंड को ज्वाइन नहीं किया। और राउंड टू में हमें क्या करना है, जो हमारी थ्री चेन्स है उसमें दो दो सिंगल crochet बनाने हैं हर एक चेन में। ठीक है, मैजिक रिंग लेके हमने जो तीन सिंगल crochet बनाए थे पहले इसमें, और राउंड अटैच न करते हुए हर एक चेन में दो दो सिंगल crochet बनाए, यानी कि छः सिंगल crochet बन गए। देखिए, और एक चेन लेके टर्न करना है। अभी राउंड थ्री, राउंड थ्री में क्या करना है, पहले एक सिंगल crochet बनाएंगे और आगे की चेन में एक ही चेन में दो सिंगल crochet, फिर से आगे की चेन में एक सिंगल crochet और उसके आगे की चेन में एक ही चेन में दो सिंगल crochet. ये पैटर्न फॉलो करना है राउंड ख़त्म होने तक। और फिर से एक चेन लेके टर्न करेंगे अगले राउंड के लिए। अभी राउंड फोर में क्या करना है, पहले एक सिंगल crochet, दूसरी चेन में भी एक सिंगल crochet और थ्री नंबर की चेन में एक ही चेन में दो सिंगल crochet. और यही पैटर्न हमें पूरा, ये पूरी रो जो है हमारी, हम तो राउंड में कंप्लीट नहीं कर रहे तो कंप्लीट कर लेंगे। एक चेन बना के फिर से टर्न करेंगे। फिर से सेम तरीके से पहली चेन में एक सिंगल crochet बनाया हमने, दूसरी चेन में भी एक सिंगल crochet और तीसरी चेन में भी एक सिंगल crochet और फोर नंबर की जो चेन है उसमें एक ही चेन में दो सिंगल crochet. और ये पैटर्न ये पूरी रो कंप्लीट करेंगे। फिर से एक चेन लेके टर्न करेंगे। यहाँ पे देखिए फिर से पहली चेन में एक सिंगल crochet, सेकंड नंबर की चेन में भी एक सिंगल crochet, थर्ड नंबर की चेन में एक सिंगल crochet और फोर्थ नंबर की चेन में भी एक सिंगल crochet और फिफ्थ नंबर की जो चेन है उसमें एक ही चेन में दो सिंगल crochet. ये पैटर्न फॉलो करेंगे ये पूरी रो कंप्लीट होने तक। देखिए कंप्लीट हो गया। फिर से एक चेन लेके टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद अभी ध्यान से देखना, यहाँ पे हमें क्या करना है, ओनली बैक लूप्स लेने हैं, यानी कि जो चेन है उसमें कि पीछे वाले धागे में ही हमको सिंगल crochet बनाते जाना है। हर एक चेन में एक एक सिंगल crochet. वीडियो को ध्यान से देखना, मैंने चेन के पिछले वाले धागे में ही सिंगल crochet बनाए हैं।
और ऐसे ही हमें ये कंप्लीट करना है। देखिए ये कंप्लीट हो गया। उसके बाद में एक चेन लेके टर्न करेंगे। अभी राउंड हमारा एट चल रहा है, तो यहाँ पे अभी हमें एक एक सिंगल crochet ही बनाना है। राउंड एट और राउंड नाइन, ये दो राउंड हम कंप्लीट करेंगे एक एक सिंगल crochet के साथ। सामने वाला पहिया जिसमें हमें फिक्स करना है और उसको फ्रंट फेंडर कहते हैं, तो ये पार्ट हम बना रहे हैं। ठीक है, ऐसे हमें ये दो राउंड कंप्लीट करने हैं, राउंड एट एंड राउंड नाइन। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। और धागा हम सीजर की सहायता से कट कर लेंगे और अच्छी तरीके से बांध लेंगे। ठीक है, ये हो गया हमारा। तो ये भी एक पीस बन के तैयार है। तो ऐसे ही हमें दूसरा भी बनाना है सेम तरीके से। ठीक है, ये भी दो पीस हमको लगेंगे। अभी आगे स्कूटर का जो बेस बनाया था हमने उसमें साइड्स भी लगेंगे, तो उसके लिए 18 चेन्स बनाए हमने स्टार्टिंग में। और 18 चेन बनाने के बाद सेकंड चेन से स्टार्ट करेंगे हम, आगे की 17 चेन्स में एक एक सिंगल crochet बनाएंगे। ठीक है, सेकंड चेन से स्टार्ट करेंगे, हर एक चेन में एक एक सिंगल crochet, यानी कि 17 सिंगल crochet बन जाएंगे। तो ये कंप्लीट हो गया। उसके बाद में टर्न करना है और फिर से राउंड टू से लेके राउंड फोर तक एक एक सिंगल crochet बनाएंगे हर एक चेन में। ठीक है, एक एक सिंगल crochet ही बनाना है। तो राउंड टू से लेके राउंड फोर तक, यानी कि जो सेवनटीन चेन्स है हमारे, उसमें हमें एक एक ही सिंगल crochet बनाते जाना है। हर एक चेन में एक एक सिंगल crochet.
तो ऐसे थ्री राउंड्स कंप्लीट करने हैं हमको। तो ये हमारे राउंड कंप्लीट हो गए। एक चेन लेके टर्न करेंगे नेक्स्ट राउंड के लिए। तो इसमें हमें क्या करना है, पहली ट्वेल्व चेन्स में एक एक सिंगल crochet हम बनाएंगे। पहली ट्वेल्व चेन्स में एक एक सिंगल crochet. अब लास्ट में जो लास्ट में चेन्स बचेंगे है हमारी, तो दो चेन्स मिला के एक सिंगल crochet बनाएंगे। दो चेन्स को मिला के एक सिंगल crochet, तो ऐसे दो सिंगल crochet बनेंगे चार चेन को मिला के। और आखिर में जो एक चेन है उसे स्किप कर देंगे, एक चेन लेके टर्न करेंगे आगे के राउंड के लिए। तो यहाँ पे भी हमें पहली चेन स्किप करनी है राउंड सिक्स में, और उसके आगे जो थर्टीन चेन्स बची है उसमें थर्टीन सिंगल crochet लेने हैं। ठीक है, आगे थर्टीन चेन्स बची है उसमें थर्टीन सिंगल crochet, यानी कि एक एक सिंगल crochet. फिर से चेन लेंगे और टर्न करेंगे नेक्स्ट राउंड के लिए। तो राउंड सेवन में हमें क्या करना है, पहले तो हमें स्टार्टिंग की इलेवन चेन्स में एक एक सिंगल crochet बनाना है। इलेवन चेन्स में इलेवन सिंगल crochet, एक एक सिंगल crochet के हिसाब से। अब इलेवन सिंगल crochet बनने के बाद आगे हम एक सिंगल crochet बनाएंगे दो चेन्स को मिला के। ठीक है, देखिए, और एक चेन लेके टर्न करेंगे अगले राउंड के लिए। देखिए अब अभी हम राउंड में कंप्लीट करेंगे साइड के साथ। ठीक है, तो ये हमारा राउंड एट और नाइन हमें कंप्लीट करना है सर्कल में। ये पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। जहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं वहाँ से सिंगल crochet बनाते जाना, फिर साइड में भी बनाना, बॉटम में भी और दूसरी साइड में भी। तो ये राउंड में कंप्लीट करेंगे। एक एक सिंगल crochet हर जगह पे हमें बनाते जाना है। एक साइड होने के बाद दूसरी साइड, फिर बॉटम में भी और दूसरी साइड भी। देखिए साइड में भी हमें ध्यान से बनाना है। हर एक रो में एक एक सिंगल crochet हम बनाएंगे। तो एक राउंड हमारा कंप्लीट हो गया।
एक राउंड कंप्लीट होने के बाद मार्कर पिन लगाएंगे, जिससे कि अगला राउंड हमें करने में दिक्कत नहीं आएगी। और दूसरा राउंड भी हमें ऐसे ही कंप्लीट करना है, ए वन एक एक सिंगल crochet के साथ। और राउंड कंप्लीट होने के बाद धागा सीजर से कट कर लेना है और अच्छी तरीके से बांध लेना है। स्कूटर का जो बेस बनाया था उसमें जो साइड्स होती है हम ये वहाँ पे अटैच करेंगे। तो ये भी टू पीसेस बनाने हैं सेम तरीके से, सेम पैटर्न का यूज़ करके हमें ये भी दो पीस बनाने हैं। अभी आगे, अभी आगे का पहिया हम बनाएंगे तो उसके लिए मैजिक रिंग में छः सिंगल crochet बनाएंगे और मैजिक रिंग को हम जॉइन कर लेंगे। ठीक है, यहाँ पे पूरी मैजिक रिंग हमने बनाई, जॉइन किया और राउंड समझने के लिए मार्कर पिन भी लगाई। अभी राउंड टू में क्या करेंगे, हर एक चेन में दो दो सिंगल crochet. मैजिक रिंग बनाते समय छः सिंगल crochet बनाए थे, तो सेकंड राउंड में हर एक चेन में दो दो सिंगल crochet यानी कि ट्वेल्व सिंगल crochet बन जाएंगे। देखिए ये राउंड हमारा टू कंप्लीट हो जाएगा। अभी राउंड थ्री के लिए मार्कर पिन निकालना है, फिर से एक सिंगल crochet लेना है आगे की चेन में और फिर से मार्कर पिन अटैच करनी है। तो राउंड थर्ड में का एक सिंगल crochet तो बन गया और सेकंड नंबर की चेन में एक ही चेन में दो सिंगल crochet बनाएंगे। अभी यही पैटर्न है, आपको फॉलो करना है पूरा राउंड कंप्लीट होने तक। तो ये राउंड कंप्लीट हो गया, मार्कर पिन निकालेंगे। यहाँ पे हमें दूसरा कलर ज्वाइन करना है, तो मैंने फेंट पिंक कलर लिया है, तो यहाँ पे ये थ्रेड आपको ज्वाइन करना है सेम तरीके से, जहाँ से राउंड की शुरुआत हो रही है वहीं से मार्कर पिन लगाएंगे। एक सिंगल crochet बन गया, फिर से आगे की चेन में एक सिंगल crochet और उसके आगे की चेन में एक ही चेन में दो सिंगल crochet हमने बनाए। अभी ये पैटर्न जो है आपको पूरा राउंड कंप्लीट होने तक फॉलो करना है। तो ये राउंड कंप्लीट होने के बाद फिर से मार्कर पिन निकालेंगे, आगे की चेन में एक सिंगल crochet बना के फिर से मार्कर पिन अटैच करेंगे। अभी राउंड हमारा फिफ्थ चल रहा है, एक सिंगल crochet तो बन गया, आगे की चेन में और एक सिंगल crochet, उसके आगे की चेन में और एक सिंगल crochet. अभी फोर्थ नंबर की जो चेन है उसमें एक ही चेन में दो सिंगल crochet बनाएंगे।
अभी ये पैटर्न हमें पूरा राउंड कंप्लीट होने तक फॉलो करना है। तो ये भी राउंड हमारा हो गया। अभी नेक्स्ट राउंड के लिए, सिक्स राउंड के लिए फिर से एक सिंगल crochet बना के मार्कर पिन अटैच करेंगे। अभी राउंड सिक्स में का एक सिंगल crochet बन गया। दूसरी चेन में एक सिंगल crochet, तीसरी चेन में फिर से एक सिंगल crochet, फोर्थ नंबर की चेन में एक सिंगल crochet. अभी फोर सिंगल crochet बनने के बाद फिफ्थ नंबर की चेन में एक ही चेन में दो सिंगल crochet. और ये पैटर्न फॉलो करेंगे पूरे राउंड में, राउंड कंप्लीट होने तक। ये राउंड कंप्लीट होने के बाद फिर से मार्कर पिन निकालेंगे। अभी यहाँ पे देखिए, इस राउंड में एक एक सिंगल crochet बनाना है हमें, लेकिन यहाँ पे भी सिर्फ बैक लूप्स लेने हैं, यानी कि चेन में के पीछे के धागे में ही हमें सिंगल crochet बनाना है। हमने जो चेन बनाई है उसमें का एक ही धागा लेना है और वो भी पीछे वाला धागा। और ऐसे ही ये राउंड हमें कंप्लीट करना है, राउंड सेवन, एक एक सिंगल crochet के साथ। अभी राउंड कंप्लीट हो गया। अभी आगे सेम तरीके से मार्कर पिन निकालने के बाद एक सिंगल crochet लेके मार्कर पिन अटैच करनी है, जिससे हमें राउंड समझ में आएगा। अभी इस राउंड में यानी कि राउंड एट और राउंड नाइन, ये दो राउंड हमें एक एक सिंगल crochet के साथ ही बनाने हैं। ऐसे दो राउंड हम बनाएंगे एक एक सिंगल crochet के साथ। देखिए ये हो गया। फिर से सीजर की सहायता से थ्रेड को कट कर लेंगे और अच्छी तरीके से स्लिप नॉट लेके अच्छी तरीके से गांठ मार लेंगे। बचे हुए धागे बाद में सुई की सहायता से अंदर की ओर खींच लेंगे। तो ये भी हमें दो पीसेस बनाने हैं जो बाद में जॉइन होंगे। एक व्हील बन जाएगा, सामने वाला व्हील बन जाएगा। तो इसके लिए ठीक है, ये सी लेना है हमें सुई की सहायता से अंदर कॉटन भर के। अभी आगे पीछे वाला बनाने के लिए मैजिक रिंग में थ्री सिंगल crochet बनाने हैं। हम पीछे वाला व्हील बनाएंगे, ठीक है, पीछे वाला पहिया। तो थ्री सिंगल crochet बनाने के बाद सेकंड राउंड में क्या करना है, सेम तरीके से यहाँ पे भी हमने ज्वाइन नहीं किया है मैजिक रिंग को। सेकेंड राउंड में हर एक चेन में दो दो सिंगल crochet बनाएंगे।
थ्री सिंगल crochet बने पहले राउंड में और दूसरे राउंड में उसमें ही डबल यानी कि दो दो सिंगल crochet हर एक चेन में। देखिए ये कंप्लीट हो गया। उसके बाद में एक चेन बना के टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद पहली चेन में एक सिंगल crochet और दूसरी नंबर की चेन में दो सिंगल crochet. राउंड थ्री में पहली चेन में एक सिंगल crochet, दूसरी नंबर की चेन में दो सिंगल crochet एक ही चेन में। और ये पैटर्न फॉलो करेंगे पूरी रो कंप्लीट होने में। हमने सर्कल तो कंप्लीट नहीं किया, हाफ सर्कल कंप्लीट किया, हमने मैजिक रिंग को ज्वाइन नहीं किया, इसलिए ये हाफ सर्कल में ही कंप्लीट होगा। देखिए ये कंप्लीट हो गया। अभी क्या करेंगे, फेंट पिंक कलर अटैच करेंगे। ठीक है, एक चेन बना के टर्न करेंगे। और राउंड फोर में क्या करेंगे, पहली चेन में एक सिंगल crochet, दूसरी नंबर की चेन में एक सिंगल crochet और थ्री नंबर की जो चेन है उसमें एक ही चेन में दो सिंगल crochet. देखिए, और ये पैटर्न फॉलो करेंगे पूरी रो कंप्लीट होने तक। फिर से एक चेन लेके टर्न करेंगे नेक्स्ट राउंड के लिए। राउंड फिफ्थ में पहली तीन चेन में एक एक सिंगल crochet और फोर्थ नंबर की जो चेन है उसमें एक ही चेन में दो सिंगल crochet. ये पैटर्न फॉलो करेंगे पूरा रो कंप्लीट होने तक। और फिर से एक चेन लेके टर्न करेंगे राउंड सिक्स के लिए। राउंड सिक्स में सेम तरीके से पहली फोर्थ चेन में एक एक सिंगल crochet, पहली चार जो चेन है उसमें एक एक सिंगल crochet हर एक चेन में, और फिफ्थ नंबर की जो चेन है उसमें एक ही चेन में दो सिंगल crochet. ये पैटर्न फॉलो करेंगे पूरी रो कंप्लीट होने तक। और एक चेन लेके टर्न करेंगे नेक्स्ट राउंड के लिए। तो राउंड सेवन में हमें क्या करना है, एक एक ही सिंगल crochet बनाना है, लेकिन यहाँ पे भी हमें जो चेन बनी है उसके पिछले वाले धागे में ही सिंगल crochet बनाने हैं। चेन में का पिछला धागा में ही हमें सिंगल crochet बनाने हैं। हर एक चेन में एक एक सिंगल crochet बनेगा। और राउंड कंप्लीट होने के बाद हमें एक चेन बना के टर्न करना है नेक्स्ट राउंड के लिए।
तो नेक्स्ट राउंड, राउंड एट और राउंड नाइन हमें एक एक सिंगल crochet के साथ कंप्लीट करना है और एक एक सिंगल crochet ही हम बनाएंगे। ऐसे हमें दो राउंड यानी कि राउंड एट और राउंड नाइन ये कंप्लीट हो गया। कंप्लीट होने के बाद धागा सीजर की सहायता से कट कर लेना है। अच्छी तरीके से गांठ मार लेनी है जिससे कि धागा खुलेगा नहीं। तो ये भी हमें दो पीसेस बनाने हैं सेम तरीके से, सेम पैटर्न का यूज़ करके। तो अभी हम सीट बनाएंगे, तो इसके लिए हमें क्या करना है, थर्टीन चेन बनानी है स्टार्टिंग में। यहाँ पे मैंने फेंट पिंक कलर का यूज़ किया है। ठीक है, अभी थर्टीन चेन्स बनाने के बाद एक एक सिंगल crochet बनाएंगे हर एक चेन में। थर्टीन सिंगल crochet बनाने के बाद एक चेन लेके टर्न करेंगे। राउंड थ्री से लेके राउंड एट तक हमें एक एक ही सिंगल crochet बनाते जाना है हर एक चेन में। और एक रो कंप्लीट होने के बाद हमें एक चेन लेके टर्न भी करना है हर एक रो कंप्लीट होने के बाद। तो ऐसे हमें क्या करना है, सिक्स्थ राउंड हमें कंप्लीट करने हैं, यानी कि राउंड थ्री से लेके राउंड एट तक एक एक सिंगल crochet बनाते हुए। अभी हम राउंड में कंप्लीट करेंगे। तो एक चेन हमने बनाई, उसके बाद में क्या करना है, अभी राउंड में हमें कंप्लीट करना है तो हमें हर एक चेन में एक एक सिंगल crochet बनाते जाना है। ठीक है, आ, साइड में भी बनाएंगे, बॉटम में भी बनाएंगे, दूसरी साइड और स्टार्टिंग की साइड में भी बनाएंगे। एक एक सिंगल crochet हर एक चेन में बनाएंगे।
हमने पहले रो में कंप्लीट किया था, तो अभी हम राउंड में कंप्लीट करेंगे। तो राउंड नाइन हमें एक एक सिंगल crochet के साथ कंप्लीट करना है। तो देखिए राउंड नाइन हमारा कंप्लीट हो गया। अभी यहाँ पे मार्कर पिन अटैच करेंगे नेक्स्ट राउंड के लिए। तो नाइन राउंड होने के बाद राउंड टेन से लेके राउंड ट्वेल्व तक हमें एक एक सिंगल crochet बनाने हैं हर एक चेन में। राउंड स्टार्ट करने से पहले हमने मार्कर पिन लगाई थी, तो हर एक राउंड में हमें मार्कर पिन अटैच करनी है। ठीक है, ऐसे हमें ये थ्री राउंड्स कंप्लीट करने हैं एक एक सिंगल crochet के साथ। देखिए ये हमारी सीट बनके तैयार हो गई है। धागा सीजर की सहायता से कट करके अच्छी तरीके से गांठ मार लेना है, जिससे कि धागा धागे खुले नहीं। ठीक है, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगला वीडियो जल्दी से अपलोड हो जाएगा।
नमस्कार, यूनिक आर्ट चैनल।